दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तैयार एक रोमान्चक मैच की शुरुआत करते हुए ये आ रहे हैं दो अंपायर नए गेन के साथ और ये आ रहे हैं फिल्डिंग साइड पूरे जोश और आत्मविश्वास के साथ ये आये सलामी बले बास दर्शक उनका पूरे जोरो शोरो से स्वागत करते हुए तेज गेन बास क इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए ओहो हो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉट और ये सीधा बाउंडरी के पार चलिए देखते हैं कि अगली गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जा गिरेगी बहुत ही अच्छी थाल मेल तोनों बल्लेवासों के बीच में बड़िया राणिंग इट्वी देखेट्स बल्लेवास अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए उठा के खेल दिया है गैप में गई ही और ये बैतरीन चौका ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है पहला रन तेजी से दोड़ते हुए दूसरे रन की कोशिश होनी चाहिए यहाँ बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स और ये शॉट बस एक रनी निकाल पाए बहुती बड़ी अताल मेल दोनों बल्ले बाजों की बीच में अच्छी रनी मिट्वीन द विकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूजबूज और नियंत रन के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ दूसरी ओवर की शुरुवात यहाँ स्पिनर से करवाया जा रहा है पावर प्ले की समाप्ती और अब फील्डिंग टीम दो से अधिक फील्डर्स को सर्कल के बाहर रख सकते हैं उन्दा शॉट ला जवाब प्लेस्मेंट फील्डर तो वहाँ दर्शक बने रहे गए यह एक ऐसे बल्ले बाज है जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे पावर प्ले समाप्त होने के बाद अब फील्ड तो खुल चुकी है अब इन्हें सिंगल्स और डबल्स की मदद से एक लंबी साजेदारी की कोशिश करनी चाहिए हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट निराश होकर पैविलियन के तरफ लटते हुए पिछले कुछ मैचों से बहुत बार पॉइंट की दिशा में खेल के आउट हुए हैं यह इसी लिए अब पॉइंट पे फील्डर मौझूद उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई संदेह नहीं था कि यह छे रन है तर्शक इनके दिवाने हैं और क्यों नहों इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे छक्का मार देंगे इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने बॉल सीधा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं इसी के साथ पहले इनिंग्स की समापती ये देखना बहुती दिल्चस्प होगा कि क्या रन नीती के साथ आते हैं बले बाज यहाँ इससे चेस करने एक बार फिर स्वागत है अब सबका दूसरी पारी की शुरुआत में बले बाजों के सामने टागेट सेट है चलिए देखते हैं क्या वो ये चेस कर पाएंगे और ये आ रहे हैं दो अंपायर्स फिल्डिंग टीम के साथ और उनी के ठीक पीछे सलामी बले बाज विकेट समाल के खेलना होगा यहाँ मैच एक बहुत ही रोमांचक मोड पर है चलिए चलते हैं लाइव आक्शन की तरफ तेज गेनबास को लाया जा रहा है इस छोर से इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरण के साथ गेनबाजी करनी होगी यहाँ खेम दिया है गाप में और ये एक राण थोड़ी सी ताल मेल में गडबड थी यहाँ और अब तो भगवान ही बचाए बहुती निराश लग रहे हैं गैच आउट हो जाओ बोल्ड हो जाओ लेकिन रनाउट कभी मत होना अक्सर देखा गया है कि रनाउट मैच की परिस्तिती बदल देती है पहलारान तेजी से लेते हुए अमपायर का इशारा नो बॉल बल्लेबाज अपनी पहली गेन की तैयारी करते हुए उपा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका इनके तो बल्ले से सिर्फ चौके और छक्के ही जा रहे हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे लाजवाब शौट एक पल में लगा कि गेन बल्ले से लगी और दूसरे ही पल में बाउंडरी के उस पार चार रन बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शौट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मोगा है कहीं उसे गवा न बैठे इनकी फील्ड प्लेस्मेंट तो मानो फील्डिंग नहीं चक्रव्यू रचा रखी है चुरा लिया है एक रण बड़िया रण बिट्रीन डेकेट्स और ये आउट बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत है और स्टरपिंग और अमपार का इशारा नो बॉल निराश होकर पैविलियन के तरफ लटते हुए कैच आउट हो जाओ बोल्ड हो जाओ लेकिन रण आउट कभी मत होना अक्सर देखा गया है कि रण आउट मैच की परिस्तिती बदल देती है नजाकत से खेल दिया है सिंगल के विए बहुत ही आक्रामक बल्लेबास है ये विश्व क्रिकेट में बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अमपार नोट आउट देते हुए और दूसरे शोर पे भी तेज गिनबास को ही लाया जा रहा है क्या मैच देखने का अवसर प्राप्त हुआ है आज स्टेडियूम खचाखच बरी हुई और मैच अपने आखरी ओवर तक जाती हुई बहुत ही अच्छी थाल मेल तोनों बल्ले वासर तो बीच में है बड़ी आराणिंग मेट्वी अपने डीप पॉइंट पॉइंट पे फील्डर लगाया है कप्तान ने बहुत ही बड़िया क्याच फील्डिंग को जाज बहुत खुश होंगे इस प्रदर्शन से बहुत ही निराश लग रहे हैं पिछले कुछ मैचों में बहुत ही बेरहमी से दुलाई की है फ्रास बोलर्स की इनोंने खतरनाग गेन और सीधा बल्ले बास के शरीप में लगी इनकी धीमी गती की गेन से तो बचके ही रहेगा वरना आज के लिए आपकी पार यहीं समाप्स हो सकती है उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बेटरीन चौका एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे गैप में खेल दिया है यहाँ और यह चार रन ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म उफ इस लाइफ वाह क्या बात है रही हॉर्म क्या वहाँ प्रूरी तरह में है वहां यह फॉर्म आरेल दो मैं ने जीजुक्व में आतए टो मैं डॉलë हा इ relentless